Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 26 फरवरी 2021 और इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल आइडिया पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देख लेते हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आज सबसे पहले हम तीन आर्टिकल्स डिस्कस करने वाले हैं जो अभी कल ही जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने अपनी तरफ से intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021 declare किए हैं, उनसे रिलेटेड तीन आर्टिकल्स प्रिंट हुए हैं। उन तीनों आर्टिकल को इन सक्सेशन लगातार पढ़ेंगे, जिसमें पहला आर्टिकल है दैट इज़ स्टेट पुशबैक। ठीक है, इसमें एक तरीके से बैलेंस्ड अप्रोच बताई जा रही है कि किस तरीके से लॉज लाए गए हैं और क्या-क्या रेपरकशंस हो सकते हैं इन लॉज के। दूसरा, अकाउंटेबिलिटी विद द कॉस्ट, इसमें इन रूल्स को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है और थोड़ा बहुत ये भी बताया जा रहा है कि पॉलिटिकल कंट्रोल इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, क्योंकि पॉलिटिकल अब्यूज़ फिर बाद में ज़्यादा हो सकता है इन रूल्स का मिसयूज़ करके। तो ये आर्टिकल भी देखेंगे फिर दूसरे में। फिर इसके आगे आइडिया पेज पे हम इसी लाइन में तीसरा आर्टिकल डिस्कस करेंगे, a fine balance in digital age. ठीक है, इसमें भी बताया जा रहा है कि जो कोड लाए गए हैं डिजिटल मीडिया के लिए, ये कोड ऑफ बैलेंस है एक तरीके से कि ये मीडिया हाउसेज या जो भी डिजिटल प्लेटफॉर्म अभी जिस तरीके से अपनी असर्शन दिखा रहे हैं थ्रू आउट वर्ल्ड, तो बोले इनके रेगुलेशन की ज़रूरत तो पड़ेगी और इंडिया ने भी अपनी तरफ से ये मोर्चा खोल दिया है। तो इस तरीके से ये वाला आर्टिकल भी देखेंगे। तो तीन आर्टिकल्स तो हमारे हो गए इस पर्टिकुलर रूल्स हैं जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बेसिस पे डिक्लेयर हुए हैं कल ही। और इसके अलावा एक आर्टिकल हम देखेंगे ये वाला फ्रेंड्स एंड नेबर्स, जिसमें पाकिस्तान के पीएम की विजिट हुई है अभी श्रीलंका में, और उन्होंने वहाँ पे जो भी प्रोमिसेस की हैं, जो भी एक तरीके का स्कोप दिखाया है कि क्या पाकिस्तान के साथ में रिलेशनशिप श्रीलंका की आगे और इंक्रीज़ हो सकती है, उसमें इंडिया को क्या करना चाहिए वो भी, और श्रीलंका और पाकिस्तान का रिलेशन प्रीवियसली क्या रहा हुआ है वो भी ये जानने को मिलेगा, क्योंकि नेबर्स हैं दोनों के दोनों, हमें भी समझने की ज़रूरत है। वैसे इंडिया के लिए कोई ऑफेंसिव नहीं है, इंडिया ने कोई ऑब्जेक्शन रजिस्टर नहीं कराया, बट फिर भी अपनी तरफ से ये जानना ज़रूरी है। एक आर्टिकल है ये द फन ऑफ लर्निंग, इसको आप पढ़ोगे। इसमें बताया जा रहा है कि स्कूल एजुकेशन को जॉयफुल बनाना, रोट लर्निंग को हटाना, एक जो सिलोज होते हैं कि अपने अपने एरियाज में सब लोग कन्फाइंड होते हैं, टेक्स्ट बुक उठाई टीचर ने पढ़ा दिया, तो वो चीज़ ना हो करके एक ओपन माहौल होना चाहिए जहाँ पे बच्चे लर्न कर सकें। तो ये आर्टिकल आप ज़रूर देखना। इसके अलावा फिर आइडिया पेज पे आपके सामने ये आर्टिकल है, अ रीज़न टू डिसएंगेज। देखो शी जिनपिंग का एक पॉलिटिकल मुद्दा चल रहा है, इसमें क्या है, एक तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे उन्होंने अपना स्पीच दिया था, उसमें कहा था, बोले वर्ल्ड में पीस प्रमोट करेंगे, और कॉन्फ्रंटेशंस नहीं होना चाहिए। तो इन चीज़ों की वजह से क्या है, कहीं ना कहीं वो खुद ही खुद के शब्द जाल में फंस गए। दूसरा, इसमें आप देखोगे इंटरनेशनली यूएसए और फ्रांस जैसे कंट्रीज़ ने इंडिया को ओपनली सपोर्ट किया, एक ये भी प्रेशर था। और इसके अलावा चाइना अभी कहीं ना कहीं अपनी खुद की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके स्टैब्लिशमेंट को लगभग सौ साल कंप्लीट हो गए हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं एक माइलस्टोन के तौर पे पीसफुल एमरजेंस अपनी दिखाना चाहता है चाइना, ठीक है। तो इस वजह से डिसएंगेजमेंट और रही सही में इंडिया की तरफ से जो पॉलिटिकल विल थी, पॉलिटिकल अलर्टनेस थी वो, और मिलिट्री की जो एम्पावरमेंट थी, मिलिट्री को जिस तरीके से डिप्लॉय किया गया, जिस तरीके से इंडिया ने अपनी तरफ से कदम उठाए, उसका भी बहुत हद तक असर रहा था ये जो डिसएंगेजमेंट रही, ठीक है। 1952-53 के टाइम पे चाइना ने देखो अक्साई चिन जो है हमारा, जो कि आज तो लद्दाख की पार्ट है और चाइना के पास में है, अगर इंडिया का आप टॉप देखो तो इधर वाले रीजन में जब चाइना ने अपनी रोड कंस्ट्रक्शन करनी शुरू कर दी थी तो उस टाइम के पॉलिटिकल स्टैब्लिशमेंट ने बिल्कुल ओपन ही नहीं किया था, ठीक है। राइटर यहाँ पे थोड़ा सा उनको ब्लेम कर रहे हैं कि अगर उस टाइम पर ये चाइना ने अपनी तरफ से एग्रेशन ना दिखाया होता तो हमें पता ही नहीं पड़ता कि वाकई में ये यहाँ पे रोड कंस्ट्रक्शन की जा चुकी है, ल्हासा से कारा काराकोरम रेंज से होते हुए ये इधर, ठीक है, शिनजियांग रीजन को कनेक्ट करने के लिए। तो इसको बोला है कि अब की बार जो पॉलिटिकल स्टैब्लिशमेंट है इन्होंने जो कुछ भी किया या फिर करंट जो सिनेरियो चल रहा है उस सिनेरियो में एक चीज़ क्लियर हो रही है कि इंडिया बिल्कुल अपनी बातों पर अड़ा हुआ है और इसी चीज़ को लेकर के मिलिट्री को भी एक ऑटोनॉमी दे रखी थी कि यहाँ पर पॉलिटिक्स ना खेल करके सीधा मिलिट्री को कहा कि रियलिटी आप जानते हो, आपको जो ठीक लगे उस हिसाब से आप एंगेज करो, हम डिप्लोमेटिक लेवल पे एंगेज करेंगे। तो ये था पूरा सिनेरियो और इसी का चलते फिर बाद में चाइना को डिसएंगेजमेंट के लिए तैयार होना पड़ा। देखो चाइना पे विश्वास करना तो इतना आसान है नहीं, हम ही नहीं वर्ल्ड के कोई भी कंट्री जल्दी से चाइना पे विश्वास नहीं करते हैं, पर एक फेज्ड मैनर में डिसएंगेजमेंट हुई है तो उसको ट्रेस भी किया गया है कि वाकई में चाइना अपने ट्रूप्स को विड्रॉ कर भी रहा है कि नहीं कर रहा, राइट। तो इस आर्टिकल को एक बार आप खुद ही पढ़ोगे, थोड़ा सा जिस्ट मैंने देने की कोशिश की है और ये ऊपर वाला आर्टिकल है, बिल्कुल डिस्कस करने लायक नहीं है, नहीं करेंगे। अब देखते हैं आर्टिकल्स को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है स्टेट पुशबैक, ठीक है। थर्सडे को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2021 release किए हैं, जो कि सोशल मीडिया और ये डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि over the top platforms and Netflix, Amazon Prime, इनके लिए एक कंटूर डिसाइड कर दिया, इनकी एक फिक्स बाउंड्री डिसाइड कर दी और ये इनएविटेबल था, इसको इग्नोर भी नहीं किया जा सकता था, इन रूल की रूल्स की ज़रूरत भी थी अभी जो सिनेरियो चल रहा था। क्योंकि हो क्या रहा था अभी कि हमारे जो IT minister Ravishankar Prasad ji, उन्होंने इंफॉर्मेशन, जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं, उन्होंने ट्विटर को डबल स्टैंडर्ड्स के लिए बिल्कुल ब्लेम किया, अक्यूज़ किया कि जब रेड फोर्ट पे अटैक हुआ या रेड फोर्ट पर जो वायलेंस की गई थी जो फार्मर्स के द्वारा उस टाइम पर, और जबकि यूएस कैपिटल हिल पे जो 6 जनवरी को यूएस के जो लोगों ने एक तरीके से वहाँ पर कू करने, कू तो क्या मतलब एक अटैक ही कर दिया था, तो उन दोनों को ट्रीट करने में ट्विटर ने बहुत ज़्यादा इर्रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब एक तरीके से पार्शियलिटी बहुत ज़्यादा दिखाई है। तो ये जो बिग टेक्नोलॉजी फर्म्स हैं इनके हाथ में बहुत ज़्यादा पावर कन्फाइन होना ये कहीं ना कहीं स्टेट मतलब गवर्नमेंट के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, और वो भी कम से कम पब्लिक स्फीयर के जो इश्यूज़ हैं उनको लेकर के। तो इन मीडिया प्लेटफॉर्म्स को बेसिकली क्या कम्युनिकेशन एंड डिसेंसी एक्ट जो कि यूएसए का है उसमें सेक्शन 230 के अंडर में इम्यूनिटी दी हुई है, उस इम्यूनिटी को यहाँ पर बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है कि अगर इंडिया में आपको रूल चलाने हैं, अगर आपको इंडिया में एक्सरसाइज करनी है, अपनी एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू करना है, तो इंडिया के रूल्स एंड रेगुलेशंस को आपको मानना पड़ेगा। तो ये पहली बार है फर्स्ट सेल्वो, सेल्वो का मतलब होता है एक सडन सीरीज ऑफ एक्शन होती है एक तरीके से, जिसमें एक बैटल स्टार्ट हो गया है बिग टेक और इंडियन गवर्नमेंट के बीच में, और ये बैटल जो है ये कहीं ना कहीं कुछ लाइंस हैं वो भी ड्रॉ करता चला जाएगा, एक लिमिटेशंस भी क्रिएट करता चला जाएगा। बेसिकली ये जो नए कानून है इनमें तीन चीज़ें मेन है। नंबर वन, एक तो ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म को स्टैब्लिश करना, जिससे कि अगर कोई कंप्लेन आती है तो उसका टाइमली रिजोल्यूशन किया जा सके। इस प्लेटफॉर्म की ज़रूरत इसलिए, जो ज़रूरत में क्या है, एक ग्रीवांस ऑफिसर को अपॉइंट करने की, जो कि जब भी कोई कंप्लेन आए तो उस कंप्लेन को एक्नॉलेज कर दे 24 घंटे के अंदर अंदर कि हाँ उनके पास में कंप्लेन आ गई है, और जैसे ही कंप्लेन को एक्नॉलेज कर दे तो उसके बाद में 15 दिन के अंदर अंदर उस कंप्लेन का रेजोल्यूशन हो जाना चाहिए, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जानी चाहिए। तो पहला प्रोविज़न तो हो गया ग्रीवांस रिड्रेसल से रिलेटेड। दूसरा इसमें प्रोविज़न ये है कि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं इनकी ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए, चाहे सोशल मीडिया हो चाहे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हो, इससे क्या है, इसके लिए क्या किया जाएगा कि उनके दीवार उनके द्वारा एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट किया जाएगा जो कि रिस्पॉन्सिबल होगा कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट और ये जो रूल्स हैं इनको फॉलो कर रहा है या नहीं उनका प्लेटफॉर्म, उनकी कंपनी। तो ये कंप्लायंस चेक करने के लिए ये चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट करना होगा उन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को, जो कि पब्लिकली अपनी एक मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट भी पब्लिश करेगा कि कितनी उन्होंने कंप्लेंट्स एड्रेस की है, कितना उन्होंने नॉन रिस्पॉन्सिवनेस दिखाई है कि कंप्लेन आ गई उसके बावजूद उन्होंने जवाब नहीं दिया। इससे क्या होगा कि इन प्लेटफॉर्म्स की बायसनेस के बारे में पता पड़ेगा। तो दूसरी चीज़ हो गई कंप्लायंस से रिलेटेड। और तीसरी चीज़ जो है वो इसमें है कि यूनिफॉर्मिटी लाई जाएगी, चाहे टीवी मीडिया हो, चाहे प्रिंट मीडिया हो, चाहे ऑनलाइन मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो, इन सबको रेगुलेट इक्वल, मतलब सबको इक्वली ट्रीट किया जाएगा। अब देखो बात यह है कि गवर्नमेंट ने जो मेन एम्फेसिस रखा है ना वो ये कि ये मीडिया हाउसेस को हमने सेल्फ रेगुलेशन का एक लॉ दे रखा था कि आप अपने हिसाब से सोच समझ करके काम करो और यही आगे कंटिन्यू रहेगा। बट प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर ये सेल्फ रेगुलेशन में कहीं ना कहीं अगर बायस्ड नेचर दिखा देंगे, बायस्ड बिहेवियर दिखाते हैं, तो वो थोड़ा मुश्किलों का कारण बन जाता है और इसी के लिए कहीं ना कहीं state that means government concern भी है। तो थ्री टीयर फ्रेमवर्क की जिसकी हमने बात की उसमें एक चीज़ एनविसाज की हुई है कि एक ओवरसाइट मैकेनिज्म जिसमें ऑब्जर्वेशन मॉनिटरिंग की जाएगी स्टेट के द्वारा और उस मॉनिटरिंग में एक इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी भी स्टैब्लिश की जाएगी। तो आप यहाँ पे देखो तो एक तो inter departmental committee government establish कर रही है और दूसरा ऊपर हमने देखा कि ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए ऑफिसर्स अपॉइंट किए जाएंगे उन पर्टिकुलर मीडिया हाउसेस के द्वारा। तो उस केस में तो देखो गवर्नमेंट एक बार तो कहीं ना कहीं कंप्लेन करने के राइट भी अपने हाथ में रख रही है, तो दूसरी तरफ एक अथॉरिटी का राइट भी अपने हाथ में रख रही है जिससे कि लॉज को एनफोर्स कर सके। तो गवर्नमेंट ने अपने हाथों में दोनों हाथों में लड्डू रख लिए, ये एक कंसर्न है कहीं ना कहीं। दूसरा कि किस बेसिस पे गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी, कब अपने अपनी टांग अड़ानी शुरू करेगी गवर्नमेंट, या कब अपनी खुद के या कहीं पर कौन से मतलब एक मिनिमम थ्रेशोल्ड क्या है कि इतना होने के बाद में गवर्नमेंट अपना रोल प्ले करना शुरू करेगी, वो थ्रेशोल्ड क्लियरली डिफाइन नहीं किया हुआ है। और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे कंट्री में कि हम हमारे यहाँ पर जब भी कोई लूप होल्स मिलते हैं तो लूप होल्स को पार्टीज़ हैं वो भी कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट करती हैं, तो गवर्नमेंट भी उन लूप होल्स का फ़ायदा उठाती है, मिसयूज़ होता रहता है, अब्यूज़ होता रहता है लूप होल्स का। तो ये जो वेगनेस है ना, अनक्लियरिटी, इसकी क्लियरिटी आनी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर बाद में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है यूजर्स को भी, इवन स्टेट को खुद को भी, स्टेट मतलब गवर्नमेंट, ठीक है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को इन रूल्स के हिसाब से एक चीज़ और करनी पड़ेगी कि अगर कोई भी ऐसा कंटेंट उनके प्लेटफॉर्म पे शेयर हो रहा है जो कि कोई वायलेंस क्रिएट कर रहा है या नेशनल सॉवरेनिटी या सिक्योरिटी के अगेंस्ट में कुछ जाता है, तो उसके बारे में उनको फर्स्ट ओरिजिनेटर के बारे में इंफॉर्मेशन देनी होगी कि इसने ये शुरुआत कहाँ से हुई। तो पर इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी क्या कि जो एंड टू एंड एनक्रिप्शन की बात की जाती है कि डेटा आपका सेफ है, सिक्योर है, वो एंड टू एंड एनक्रिप्शन का जो है उसका ब्रेकिंग करना पड़ेगा, उसको तोड़ना पड़ेगा। और अगर वो टूट जाता है तो राइट टू प्रिवेसी जो कि हमारे आर्टिकल 21 में पुट्टास्वामी केस में 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन किया था कि right to privacy is a fundamental right, तो वो कहीं ना कहीं ब्रीच हो जाएगा, उसके ऊपर इफेक्टिविटी इफेक्ट आ जाएगा। रही सही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अगर कोई कुछ भी शेयर करता है ना, तो वहाँ पर एनोनिमिटी का कहीं ना कहीं एक स्कोप रहता है। एनोनिमिटी का मतलब कि किसने शेयर किया, मतलब जल्दी से आप वल्नरेबल नहीं होते हो, एक यूज़र को डर नहीं रहता है कि मैं मेरी बात को एक्सप्रेस कर रहा हूँ तो जल्दी से मेरे ऊपर कोई अटैक कर देगा। पर यहाँ पर इस एनोनिमिटी को अगर आप ख़त्म कर देते हो तो इसके ग्रेव रेपरकशंस हो सकते हैं। इससे एक यूज़र का जो डिसेंट या फिर डिसएग्रीमेंट को रजिस्टर कराने का तरीका है उसमें वो बहुत सोच समझ करके डर करके फिर बाद में काम करेगा। तो ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कहीं ना कहीं ये एक स्कोप प्रोवाइड करती हैं कि डिसेंटिंग ओपिनियन को वो अनलीज करती हैं या फिर कम्युनिटीज़ को एम्पावर करती हैं कि वो अपनी बात को ओपनली शेयर कर सकें। देखो बिग टेक कंपनीज है ना, ये डेफिनेटली बहुत ज़रूरत थी इनकी कि इनको अकाउंटेबल बनाया जाए और उनकी वर्किंग को ट्रांसपेरेंट मैनर में ऑपरेट होना चाहिए। और इसके लिए रूल ने अपनी तरफ से एक स्पेस भी तैयार कर दिया है कि अब एक नया रेगुलेटरी आर्किटेक्चर बनेगा या बनने जा रहा है या बन चुका है, ये कह सकते हो आप। तो उसमें एक डिबेट सा चल पड़ेगा अब कि क्या बिग टेक कंपनीज को अकाउंटेबल बनाना है तो क्या करना चाहिए। और देखो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि जिस तरीके से बिग टेक कंपनीज या सोशल मीडिया कंपनीज कम्युनिटी को एम्पावर करती हैं तो उसका मिसयूज़ भी तो होने देती हैं, मिसयूज़ भी तो करती हैं ना, तो वो चीज़ भी कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी के अंडर में आनी ज़रूरी है। तो देखो स्टेट के हाथ में अगर ब्लंट इंस्ट्रूमेंट हो कि हाँ वो मन में आए तब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर केस कर दे या उनसे सवाल जवाब करना शुरू कर दे उसके, और दूसरी सोशल मीडिया हाउसेज जो मिसयूज़ करते हैं अपने प्लेटफॉर्म्स का, उनके बीच में एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। देखो अगर डेविल है, शैतान है ना, उसको अगर हमें ठीक करना है तो बैलेंस वे में ही कर सकते हैं। और बैलेंस के लिए सबसे बड़ी बात क्या होती है कि आप डिटेल्स को रीड आउट करो, डिटेल्स को इन डेप्थ स्टडी करो। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। Next article accountability with the cost, article लिखा है अपार गुप्ता के द्वारा। देखो पोलराइज्ड एनवायरनमेंट चारों तरफ बना हुआ है और इसमें बहुत सारे एग्रीमेंट्स हैं ना, वो कहीं ना कहीं टूटते चले जा रहे हैं और बहुत सारे एग्रीमेंट नए बनते जा रहे हैं। और उसमें लेटेस्ट जो एग्रीमेंट है वो है सोशल मीडिया के साथ में, और वो कहीं ना कहीं टूट गया। देखो बहुत सारे कमेंटेटर्स हैं, बहुत सारे क्रिटिक हैं, उन्होंने ये कहा कि गवर्नमेंट को अब अर्जेंटली इंटरवीन करने की ज़रूरत है क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं उन पर एडवर्सियल कंटेंट या फिर बहुत सारी कंट्रोवर्सीज प्लान की जा रही है। मतलब एक तरीके से इंस्टेबिलिटी क्रिएट करने में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का यूज़ किया जा रहा है और उसमें ये प्लेटफॉर्म्स ओपनली यूज़ हो भी रहे हैं। तो इशू जो है वो फंडामेंटली ये है कि जो अभी इंफॉर्मेशन इकोलॉजी का पूरा माहौल बना हुआ है, जिसमें लार्ज सिलिकॉन वैली प्लेटफॉर्म जैसे ट्विटर, फेसबुक, गूगल, ये कंपनियाँ कहीं ना कहीं एक गेट कीपर का काम कर रही है कि हमारे यहाँ पर जो कुछ भी आना चाहता है, जो कोई भी आना चाहता है, उसको एक तरीके से अलाउ तभी किया जाएगा कि जब वो इन प्लेटफॉर्म्स को फ़ायदा पहुंचाए। और अगर गवर्नमेंट को यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी अगर करनी होगी तो हो सकता है ये गेट कीपर्स मना कर दे कि भाई यहाँ पर हम ओपन है, हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट होगा हम उसी को एंटरटेन करेंगे। तो ऐसे में क्या है, बहुत सारी डिमांड हो रही थी कि इनको रेगुलेट किया जाए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एंटी डेमोक्रेटिक स्टांस को प्रमोट कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसी चीज़ को ध्यान में रखा, इसी डेंजर को ध्यान में रख करके कल ही नए कानून ला दिए इंटरमीडियरी लायबिलिटी को इंश्योर करने के लिए, उनकी जिम्मेदारी को फिक्स करने के लिए, जिसमें एक तो ये कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 79, उसमें हमारे पास में अभी जब ये लॉज आए हैं, अभी अमेंडमेंट तो अब आएगा इस एक्ट में, तो 79 क्या इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है section 79 of information technology act 2000 कि अगर मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कुछ भी शेयर किया जाता है इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो उनके अगेंस्ट में कोई केस नहीं दायर होगा या उनको कोई परेशानी नहीं होगी लीगली। इसी के साथ में सुप्रीम कोर्ट का 2015 का एक केस भी है, वर्डिक्ट भी है, Shreya Singhal versus Union of India, जिसमें सेक्शन 66 ए को स्ट्राइक डाउन कर दिया था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 को, जिसमें ये कहा गया था कि अगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कोई कार्टून, कोई भी अपने डिसेंट को या डिसएग्रीमेंट को अगर एक्सप्रेस करता है तो उस केस में उनको जेल नहीं होनी चाहिए, उनके अगेंस्ट में लीगल एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अगर कुछ कोई शेयर करता है तो। तो ऐसे करके ये दोनों चीज़ें जो थी ना, वो कहीं ना कहीं <clears throat> सॉरी इन टेक्नोलॉजी कंपनीज को एक इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रही थी कि हाँ इनके लिए कोई परेशानी नहीं हो पाएगी। बट जो कल का जो कानून लाया गया है, कल के जो रूल्स डिक्लेयर किए हैं, जिसको हमने अभी देखा information technology intermediary guidelines and digital media ethics code 2021, उन्होंने इन सारे इम्यूनिटीज़ को एक बार ख़त्म कर दिया है। देखो ये जो नए चेंजेस लाए गए हैं इसमें मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ministry of information and broadcasting दोनों ने साथ आकर के फिर काम किया है। अब ब्रॉडकास्टिंग का टीवी से इनसे रिलेटेड हो गया, तो इस केस में अभी हमने देखा प्रीवियस आर्टिकल में कि टीवी को, प्रेस को और ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं इनको अब इक्वली ट्रीटमेंट दिया जाएगा। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिनको हमें हाईलाइट करने की ज़रूरत है। तो पहली चीज़ यहाँ पर हाईलाइट करने वाली ये है कि एक ऑब्लिगेशन सोशल मीडिया कंपनीज पर डाल दिया है, इन प्लेटफॉर्म्स पर डाल दिया गया है, और ये ऑब्लिगेशन का जो बातचीत है कि उनकी एक मतलब उनको एक तरीके से डिस्क्लोज करनी पड़ेगी इन्फॉर्मेशन को अगर ज़रूरत पड़ी तो, इसके बारे में बातचीत अभी की नहीं है, ये दिसंबर 2018 से शुरू हो रही है। और इसके बारे में जो गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म्स हैं या गवर्नमेंट जो आप कह सकते हो जो ब्यूरोक्रेसी है या फिर मिनिस्टर्स हैं, उनमें ऑलरेडी बातचीत चल रही थी। बट प्रॉब्लम क्या है कि अगर इस ऑब्लिगेशन के बेसिस पे अगर इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज़ की जाती है कि कौन ओरिजिनेट कर रहा है इस इन्फॉर्मेशन को, कहाँ से, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि राइट टू प्रिवेसी और right to freedom of speech and expression, ये दोनों आर्टिकल 21 और आर्टिकल 19 दोनों को यहाँ पर हार्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये दोनों को हर्ट करेगा जो अभी करंट रूल्स डिक्लेयर किए गए हैं। इसके अलावा कुछ फीचर्स की और बात करें तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की अकाउंटेबिलिटी को और ज़्यादा फिक्स करने की बात की गई है इन लॉज के थ्रू। जैसे कि एग्जांपल दे रहे हैं कि कंटेंट को हटाने की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल अभी अगर कोई यूज़र ए है वो अपनी बात को शेयर करना चाह रहा है social media platform for say Twitter पे, तो उसको वहाँ पर अब ट्विटर को चेक करना पड़ेगा कि वो कंटेंट कैसा है, वो कंटेंट इन रूल्स के या फिर जो एक्ट्स ऑलरेडी हैं उनको कंप्लायंस में रख के फिर बनाया गया है या नहीं है। अगर नहीं है उन रूल्स के अकॉर्डिंग तो उसको स्ट्राइक डाउन कर दो, पहले ही उस कंटेंट को ख़त्म कर दो, शेयर होने ही मत दो। और दूसरी तरफ अगर हो जाता है तो फिर बाद में उसको ट्रेस करो कि कौन बंदा है जिसने ये पूरा का पूरा कंटेंट शेयर किया है। ठीक है, तो इसका मतलब तो ये हो गया कि आप जो एक कॉन्वर्सेशन, एक बातचीत होनी चाहिए। एक तो क्या हो गया, देखो प्रिवेसी, कि दो इंडिविजुअल्स के बीच में बातचीत क्या हो रही है उसके ऊपर सवाल उठने शुरू हो गए, जो कि end to end encrypted manner में होता है, तो उसको अब गवर्नमेंट जो है वो ब्रेक करेगी। दूसरा, अगर कोई इंडिविजुअल कुछ शेयर करना चाह रहा है तो उसको पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक एडिक्वेट नोटिस प्रोवाइड करेगा कि भाई पहले ये कुछ गाइडलाइंस हैं, इनको पढ़ ले, अगर तूने ये फॉलो नहीं किया है तो तू ये शेयर नहीं कर पाएगा। तो ऐसे करके जो एक फ्री स्पीच का एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइडेड था उसको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से ब्रॉक डाउन कर दिया गया है, तोड़ दिया गया है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, जैसे व्हाट्सएप पे आप देखते हो कि किस तरीके से हमारी चैटिंग होती है इंडिविजुअल्स के बीच में, तो अगर वहाँ पर दो यूज़र्स की आइडेंटिटी डिस्क्लोज हो जाएगी और उनकी प्राइवेट चैट्स हैं, अगर वो गवर्नमेंट डिस्क्लोज कर लेगी तो फिर बाद में कहाँ freedom of speech and expression, कहाँ पर राइट टू प्रिवेसी। इसी के साथ में एक जो राइफ है, राइफ का मतलब एक तरीके से होता है कि एक कंटिन्यूटी जो बनी हुई है, जो अभी ट्रेंड में है कि गवर्नमेंट जो है वो साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स को हाईलाइट कर रही है और साइबर सिक्योरिटी थ्रेट भी रहता है। और दूसरा inconsistency with the rule of law कि हाँ गवर्नमेंट हमारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को प्रमोट करने की कोशिश कर रही है और ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं सब कुछ अपने हाथ में लेने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा सर्विलेंस एंड ओवरसाइट कि जो भी ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में काम हो रहे हैं तो वहाँ पर स्टेट की नज़र एनी टाइम गड़ी हुई है। साथ में फियर और सेल्फ सेंसरशिप का जो एक माहौल बना हुआ है कि लोग डर, एक तरीके से कुछ भी शेयर करने से पहले डरेंगे, और दूसरा कि यूजर्स को शेयर करने से पहले एक नोटिस दिया जाएगा, उस नोटिस को अगर वो फॉलो करेंगे और वो अगर कंटेंट रूल्स के अकॉर्डिंग होगा तो ही वो शेयर कर पाएगा, नहीं होगा और अगर वो डिसेंट भी अपनी रजिस्टर कराना चाहेगा वो नहीं कर पाएगा। तो ये तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो कि जो प्राइवेट कॉन्वर्सेशंस हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स की जो एक, एक नीड होती है ना कि जो वाकई में प्रिवेसी मेंटेन्ड हो, उसको आप अंडरमाइन कर रहे हो। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। इसके अलावा।
फिर दूसरी बात जिसको यहाँ पे राइटर हाईलाइट करना चाह रहे हैं वो ये कि जो सोश-, ये जो सोशल मीडिया कंपनीज है केवल इन्हीं पे लगाम नहीं लगाई जा रही है, जैसे न-, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो दूसरे मीडिया हाउसेज हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पर भी ओवरसाइट रखने की बात की जा रही है। इवन जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन अभी ministry of information and broadcasting की तरफ से दिए गए हैं या ministry of electronics and information technology के द्वारा दिए गए हैं, उनमें इन रूल्स के हिसाब से रूल 13(4 जो है ना, रूल 13 क्लॉज 4, उसमें एक सेंसरशिप का प्रोविज़न किया गया है कि कोई भी कंटेंट को ब्लॉक कर रहे हो तो कैसे कर रहे हो, कोई अपॉलोजी स्क्रॉल आ रहा है तो वो उसकी वजह क्या है। उन चीज़ों के लिए आपने रूल्स जो बनाए हैं जिसमें ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन पर आप अपनी तरफ से लगाम लगाना चाह रहे हो तो उसके लिए आपके पास में कोई लेजिस्लेटिव बैकिंग ही नहीं है। आप कोई कानून तो लेकर के आओ, कम से कम पार्लियामेंट में एक डिबेट Discussion तो होना चाहिए। ये तो केवल और केवल एक एग्जीक्यूटिव स्टांस लिया हुआ है। इसी तरीके से similar problem digital news media portal को भी सामना करना पड़ रहा है। देखो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के हिसाब से, ठीक है, जो कि लिमिटेड प्रोविज़न में काम कर रहा है अपना, ठीक है। अब उसको अगर आप न्यूज़ मीडिया प्लेटफॉर्म्स तक, जो डिजिटल न्यूज़ प्लेट-, मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ तक एक्सटेंड कर रहे हो, वेबसाइट्स को ब्लॉक करने की बात कर रहे हो, इंटरमीडियरीज की लाइबिलिटीज़ को फ्रेमवर्क तैयार कर रहे हो, ऑथर्स और क्रिएटर्स को वहाँ तक आप एक्सटेंड पहले, और देखो हो क्या रहा है कि ऑथर अगर कुछ राइट करना है, कुछ भी क्रिएटर कोई कंटेंट तैयार कर रहे हैं, तो पहले तो क्या था कि ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं थी, अब तो ऑथर्स और क्रिएटर, वही बात आ गई ना कि ओरिजिन कहाँ से हो रहा है किसी भी कंटेंट का, तो इस तरीके से ऑथर्स और क्रिएटर्स भी कहीं ना कहीं थोड़े से सहमे सहमे से रह सकते हैं। तो ये तो सारा का सारा एग्जीक्यूटिव फिएट पे बेस्ड है, एग्जीक्यूटिव जो गवर्नमेंट चाहती है वही चीज़ है। तो ये तो कहीं ना कहीं इसका एक टेरिबल आउटकम हो सकता है, बहुत डरावने आउटकम रेपरकशंस हो सकते हैं इसके। इसके अलावा एक ऑटोनोमस एक बॉडी की बात करें जिसको स्टैब्लिश करने की बात की थी अभी प्रीवियसली हमने देखा था कि एक तो ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर होगा, एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर होगा वो, और एक इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी स्टैब्लिश की जाएगी। तो वो जो बॉडीज़ हैं उन बॉडीज़ में कोई उनको ऑटोनॉमी थोड़े ना दे रखी है, उनको तो सरकार अपने चंगुल में पकड़ के रखेगी, तो वो तो फिर से एक ब्यूरोक्रेसी के हत्थे चढ़ जाएगा। तो ब्यूरोक्रेसी तो इंडियन ब्यूरोक्रेसी के ऊपर तो बहुत सवाल उठाए जाते हैं वैसे ही। तो यहाँ पर पॉइंट किया जाता है कि गवर्नमेंट अपनी पावर को और ज़्यादा एक्सपेंड कर रही है सेंसरशिप पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इस पर्टिकुलर सेक्टर में भी अब तो गवर्नमेंट ने अपने आप को असर्ट कर दिया। देखो, अगर कोई पर्टिकुलर रेगुलेशन की ज़रूरत थी तो उसके लिए पार्लियामेंट आपके पास में एक ऑप्शन था, Discussion डिबेट किया जा सकता था, आपको ओपिनियन लेने थे, पब्लिक, पब्लिक में एक ड्राफ्ट रिलीज होता, फिर पब्लिक से आप ओपिनियन ले रहे थे, फिर उसके बाद में आप एंड यूजर्स का ओपिनियन के बेसिस पे फिर ये रेगुलेशन फॉर्मुलेट करते, तो इससे क्या होता, आप थ्रेट को मिनिमाइज कर सकते थे। बट गवर्नमेंट ने क्या किया, प्रॉपरली जो Discussion डिबेट जो थे वो इतना ओपनली नहीं किया। मतलब एक डेलिब्रेशन होना चाहिए था, डेमोक्रेसी की मेन थीम होती है, पार्लियामेंट्री प्रोसेस के थ्रू जाना चाहिए था, कुछ ब-, इस बॉडी को एग्जामाइन करने की ज़रूरत थी, जो भी ये रूल्स थे इनको डेमोक्रेटिक मैनर में, तब जाकर के ये सिमिलर चैलेंजेस सामने आते और इनको हैंडल करने के लिए फिर बाद में रूल्स को और ज़्यादा बेटर मैनर में तैयार किया जा सकता था। यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहे हैं कि ऑफकॉम एक रेगुलेटर है यूनाइटेड किंगडम में, जो कि स्टडी करता है इन रेगुलेशन से रिलेटेड, जिससे कि सिटीजन्स को प्रोटेक्शन मिले और उनके राइट्स को प्रोटेक्शन मिले, लगातार राइट्स के एनफोर्समेंट्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो ऑफकॉम यूके बेस्ड है। तो वो ही चीज़ वहाँ की पार्लियामेंट ने जब प्रॉपर Discussion डिबेट के बाद में स्टैब्लिश की है, तो यहाँ पर हम क्यों ना इसी फॉर्मूले पे ध्यान दें। इसी तरीके से गवर्नमेंट अपना कंट्रोल अगर लगातार बनाती चली गई तो फॉल्ट्स चलते हो, होते चले जाएंगे और पॉलिटिकल कंट्रोल ज़्यादा हो जाएगा। तो पॉइंट यहाँ पे सवाल जो है वो ये है कि थर्सडे को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मोमेंट है जहाँ पे हमारे जो डिजिटल इंफॉर्मेशन इकोलॉजी को रेगुलेट करने के लिए नए रूल्स लाए गए हैं, वो एक वाटरशेड इवेंट है। इसका इम्पैक्ट आगे बहुत रहेगा, बट प्रॉब्लम जो बता रहे हैं वो है ओपेसिटी, क्लैरिटी नहीं है। देखो चाइना ने भी 2018 में अपनी तरफ से एक मॉडल डिक्लेयर किया था ऑनलाइन सर्विलांस एंड सेंसरशिप का, बोला उसी से कहीं ना कहीं हम इन्फ्लुएंस्ड हैं और वो एक अथॉरिटेरियन रिजीम है, जबकि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, तो हम एज it is उसको कॉपी करें वो हमारे लिए सही बात नहीं होगी। एग्जीक्यूटिव या फिर पॉलिटिकल पावर अगर ज़्यादा हो जाएगी एज़ कंपेयर टू डेमोक्रेटिक जो एथोज हैं उनसे, तो फिर उस केस में फिर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम हो जाएगी। अकाउंटेबिलिटी के नाम पे आप मॉनिटरिंग नहीं कर सकते, पॉलिटिकल कंट्रोल ज़्यादा नहीं कर सकते हो, नहीं तो ये इंडिविजुअल प्राइवेसी को भी हर्ट करेगा और जो एक्चुअल में इन प्लेटफॉर्म्स का जो मेन सिस्टम है या मेन थीम है वो भी डिफाई हो जाएगी, वो भी फेल हो जाएगी। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the fine balance in digital age. Article लिखा हुआ है टीवी मोहनदास पाई के द्वारा। ये हमने मुद्दा तो देख ही लिया क्या है, ministry of electronics and information technology, government of India, ministry जो जिसके मिनिस्टर हैं रविशंकर प्रसाद जी, उन्होंने अपनी तरफ से intermediary guidelines and digital media ethics code release किया है, एक अनाउंसमेंट किया है। उसमें social media networks, digital media companies, over the top platforms, इनको रेगुलेट करना, और साथ में मेन जो ध्यान रखा जाएगा वो कि नेशन सॉवरेन स्टैंस, मतलब कि हमारे ऊपर कोई कुछ लोगों के हाथों में ही पावर ना चली जाए। स्टेट that means government जो कि इलेक्टेड है, जो कि डेमोक्रेटिक मैनर में इलेक्टेड है, उस गवर्नमेंट के ऊपर इन पर्टिकुलर मीडिया हाउसेस का ज़्यादा दबाव ना बने, या फिर आप कह सकते हो कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या स्पीच का प्रोटेक्शन हो, साथ में प्राइवेसी है वो भी प्रोटेक्टेड रहे, बट नेशनल सॉवरेनिटी वो भी मेंटेन रहे। सॉवरेनिटी का मतलब आपको पता होना चाहिए संप्रभुता, that means हमारे लोगों के द्वारा ही इलेक्ट की गई सरकार, हमारे लोगों के द्वारा इलेक्ट किए इलेक्ट किए गए रिप्रेजेंटेटिव्स ही हमारे लिए कानून बनाएंगे, ना कि बाहर की कोई सिलिकॉन वैली में जो कंपनियां हैं बड़ी-बड़ी वो यहाँ पर आकर के अपनी मनमानी करें। तो एक बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी था, अकाउंटेबिलिटी स्टैब्लिश करनी बहुत ज़रूरी थी इन कंपनीज़ की, और साथ में ग्रीवांस रिट्रेजल कि जब सिटीजन्स के अगेंस्ट में या फिर कंट्री का अगर कॉमन वैल्यू या कॉमन हमारी जो इंटरेस्ट है, नेशनल इंटरेस्ट है, उसके अगेंस्ट में अगर कुछ शेयरिंग होती है तो वहाँ पर इन प्लेटफॉर्म्स की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना बहुत ज़रूरी था। गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से जो कुछ भी किया है, ये बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था कि किस तरीके से एक बैलेंस स्टैब्लिश किया जाए, क्योंकि डेमोक्रेसीज आज थ्रू आउट वर्ल्ड, जैसे हमने ऑस्ट्रेलिया का केस बहुत बार देखा है, यूएसए में भी हमने देखा कि किस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप को तो पहले प्रमोट कर रहे थे, बहुत बढ़िया प्रेसिडेंट, बहुत बढ़िया प्रेसिडेंट, और जैसे ही क्लियर हुआ कि जो बाइडन अब जीतने वाले हैं तो डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को ट्विटर ने बंद कर दिया। इस बात को लेकर के जो फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रों, उन्होंने भी ऑब्जेक्शन किया था कि ये तो इनकी पूरी की पूरी दादागिरी चल रही है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की, कि वो अनरीजनेबल वे में अपने हिसाब से ही वो रेगुलेशन कर रहे हैं, तो ये चीज़ बहुत गलत है। देखो चाइना से कंपेयर किया प्रीवियस आर्टिकल में, बट उसके अलावा हमें डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ का खुद का क्या सोचना है। आज ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया में सीधी धमकियां दी थी फेसबुक ने कि बोला कि हम न्यूज़ को शेयर ही नहीं होने देंगे। वो तो बाद में चलो नेगोशिएशंस हो गए, बातचीत हो गई, सारी चीज़ ठीक है, बट एक अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना बहुत ज़रूरी है। पर हाँ, ये भी ज़रूरी है कि अनरीजनेबल बाउंड्रीज भी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो इनोवेशन नहीं आएगा, या फिर जो एक्सप्रेशन होना चाहिए एक इंडिविजुअल का, जो कि हमारे कंट्री में डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ पे हम काम करते हैं, आर्टिकल 19 में हमें फ्रीडम दी हुई है एक्सप्रेस करने की खुद को, कि आप डिसेंट रखते हो, खुश हो, नाराज़ हो गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ से, तो आप अपनी नाराज़गी को जाहिर कर सको पीसफुल मैनर में, तो उस चीज़ को भी रोकने की ज़रूरत नहीं। तो उसमें क्या बहुत ज़रूरी एक चीज़ थी कि एक अलाइनमेंट हो प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन के, और जो ऑब्जेक्टिव था कि इन कंपनीज की एक प्रॉपर मैनर में अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स की जा सके। तो एक डिजिटल पॉलिसी लेके आना, टेक्निकल या टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस को कंटिन्यू बनाए रखना, ये चीज़ बहुत ज़रूरी थी और इंडिया इसी चीज़ के लिए काम भी कर रहा है। देखो स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करें तो यूएस और चाइना के बाद में इंडिया तीसरे नंबर पे आता है। लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा स्टार्टअप्स अभी चल रहे हैं और हर साल फंडिंग मिलती है स्टार्टअप्स को 11 से 14 बिलियन डॉलर्स की। लगभग 700 मिलियन इंटरनेट यूजर्स हैं और half billion social media network पर अपने अकाउंट बना करके उनको यूज़ करते हैं। आज आप देखोगे इस ओपन डिजिटल मार्केट में जहाँ पर इंडिया में इतना प्लेटफॉर्म अवेलेबल है तो स्कोप बहुत ज़्यादा है, वल्नरेबिलिटी भी उसी के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा है। इवन आज चाइना की जितनी पॉपुलेशन है ना डिजिटल पॉपुलेशन, उससे ज़्यादा पॉपुलेशन आज इंडिया में है जो डिजिटल एक्सेसिबिलिटी रखती है। तो अगर हमें इंडिया के जो कमिटमेंट्स हैं, हमें अपने आप को एक्सप्लोर करना है, हमें आत्मनिर्भर बनना है, हमारे लोगों को स्किल प्रोवाइड करनी है, हमें हमारे लोगों का एम्पावर करना है, तो उस केस में सपोर्ट भी देना चाहिए और ओपन भी करने की ज़रूरत है लोकल मार्केट को। बट इसका मतलब ये नहीं कि ये डिजिटल प्लेटफॉर्म जो कि ग्लोबली अपने आप को बहुत स्ट्रांग बना चुके हैं वो अपनी मनमानी करना शुरू कर दे। इंटेंशनली इंडिया ने जो कुछ भी डिज़ाइन किया है वो बहुत सोच समझ करके किया है और जिसका टारगेट क्या है कि कैसे भी करके इनोवेशन यहाँ पर आए, वैल्यू की जनरेशन हो, इंक्लूसिव एम्पावरमेंट हो। इन ग्लोबल कंपनीज को तभी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया था। बट पॉइंट क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को ध्यान में रखते हुए इन पर रेगुलेशन लगानी ज़रूरी है और उसी को ध्यान में रखते हुए और कंज्यूमर्स की प्रोटेक्शन को भी ध्यान में रखते हुए और जो यूजर्स हैं जो डेटा क्रिएट कर रहे हैं उनकी प्रोटेक्शन को भी ध्यान में रखते हुए ये जो लॉज हैं ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव साबित होने वाले हैं, राइटर ये कहना चाह रहे हैं। साथ में सिटीजन्स जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इस कदम को welcome करेंगे। जो मेती है ministry of electronics and information technology, उन्होंने एक कोलैबोरेटिव अप्रोच बनाई है जिसमें ये गाइडलाइंस जो इंश्योर की गई है उसमें सिटीजन्स को, सिटीजन्स के कंसर्न को एड्रेस किया गया है, साथ में फ्रीडम ऑफ स्पीच को भी प्रोटेक्ट करने की बात की है, तो क्रिएटर के भी एक्सप्रेशन को अपहेल्ड करने की बात की है और साथ में मैनी रीजनल कम्युनिटीज़ को भी एनकरेज करने की बात की गई है कि आपके क्या ग्रीवांसेज हैं, आपकी क्या प्रॉब्लम है। अगर इन प्लेटफॉर्म से आपको कोई शिकायत है तो पहले तो इन प्लेटफॉर्म से रिक्वेस्ट करो, अगर वहाँ पे इररिस्पॉन्स आता है तो जो कंप्लायंस ऑफिसर होगा वो मंथली रिपोर्ट तो डिक्लेयर करेगा ही ना, तो बोला उसके बेसिस पे आप इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी जो स्टैब्लिश की जा रही है वहाँ पर आप आकर के ग्रीवांस रिड्रेस करवा सकते हो। तो सिटीजन्स के साथ में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और उनका उस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मिसयूज ना हो, उसके बीच में कम से कम फ्रिक्शन हो, इस पर ज़्यादा फोकस किया गया है। कंट्री का आज डिजिटल इकोसिस्टम देखें तो लगातार बढ़ता चला जा रहा है और अप्रोच जो है वो इस पूरे रूल एंड रेगुलेशन के क्लियर है कि हम वल्नरेबल सिटीजन्स को प्रोटेक्ट करें, ये प्राइम इंटरेस्ट है इन रूल्स का और गवर्नमेंट का। ये हमने पहले ही आर्टिकल्स में देख लिया है कि इस प्रपोजल में clearly defined grievance redressal mechanism भी है, जहां पर हर एक सोशल मीडिया और digital media platform India intermediaries को एम्पावर किया जाएगा कि वो अपने खुद के मैकेनिज्म को सेल्फ एनफोर्स करे। That means compliance की बात भी हमने की, कंप्लेंट रिड्रेसल की बात भी की, तो शुरुआती तौर पे तो वो जो ऑफिसर्स होंगे वो ये प्लेटफॉर्म खुद ही तो अपॉइंट करेंगे ना, इसमें कोई सरकार ये थोड़े ना कह रही है कि पहले हम कर रहे हैं। तो राइटर यहाँ पे ये चीज़ बोल रहे हैं, इंटरमीडियरीज को पहले एम्पावर किया गया है कि आप अपने लेवल पर ही चीज़ों को टैकल कर लो, नहीं करोगे तो फिर उसके बाद में सरकार आएगी। बट प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, सरकार कब आएगी ये थ्रेशोल्ड क्लियर नहीं किया हुआ है। आज के टाइम पे ऑनलाइन सेफ्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डिजिटल अगर यूज़र की डिग्निटी को अगर अपहेल्ड नहीं किया तो फिर आर्टिकल 21 भी यहाँ पर फिर फेल हो जाएगा। तो डिग्निटी ऑफ द यूज़र्स उसको मेंटेन करना, जैसे कि वुमेन की, जैसे ट्रॉलिंग होना, ये कई आप केसेस देखते हो ना, तो वो सारी मुद्दे चीज़ें कहीं ना कहीं सेंसिटिव इश्यूज़ हैं, इन पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। गाइडलाइंस ने अफर्मेटिवली एड्रेस करने की कोशिश की है कि जो इंडिया की डिजिटल पॉपुलेशन है उस पर एक छोटे से कदम का कितना असर पड़ सकता है, उसकी सेंसिटिविटी को ध्यान में रख करके डिजिटल प्लेटफॉर्म कंपनीज को अपनी तरफ से काम करना पड़ेगा। जो भी ओरिजिनेटर है, जहां से शुरुआत हो रही है पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन की, जो जिसकी वजह से अगर डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है, तो उसकी लाइबिलिटी फिक्स करना भी इन्हीं प्लेटफॉर्म्स की प्राइम ड्यूटी रहेगी। और उसके लिए हमने देखा कि जैसे प्रीवियस आर्टिकल में हमने अलग ओपिनियन देखा था, अब अलग ओपिनियन देख रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर देखो मेन बात यही है, एक वाइटल डिफेंस की ज़रूरत है कि जहाँ पर आर्बिट्रेरी सेंसरशिप अगर कोई करता है, ठीक है, कि कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, जैसे हमने देखा ना डोनाल्ड ट्रंप का, कि पहले तो हाँ जी हाँ बहुत बढ़िया प्रेसिडेंट, और फिर बाद में डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट ही बंद कर दिया, ये तो आर्बिट्रेरी सेंसरशिप हो गई ना। तो इन चीज़ों को भी कहीं ना कहीं बैलेंस्ड वे में लाने की ज़रूरत है, और इसके लिए ये चीज़ें, ये जो रूल्स हैं, ये कहीं ना कहीं इंटरनेशनली एक्सपीरियंस की गई, जो अभी प्रीवियस जितने भी एक्सपीरियंसेस हैं उनको ध्यान में भी रख के बनाए गए हैं, ठीक है। गाइडलाइंस ने कंट्रावर्शियल और कंटेम्प्रेरी जितने भी मुद्दे हैं उन पर भी ध्यान दिया है, चाहे वो इंडियन गवर्नमेंट की बात करो, चाहे लोकल गवर्नमेंट की बात करो, वो जो चैलेंजेस का सामना कर रही है, या दूसरी वर्ल्ड की दूसरी कंट्रीज़ हैं वो सामना कर रही हैं। और ये चीज़ तो हमने देख ली, यूएस डोनाल्ड ट्रंप का मैं दो तीन बार एग्जांपल दे ही चुका हूँ आपको। तो क्लियरली डिफाइंड पॉलिसी की ज़रूरत है जिससे कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को अपहेल्ड किया जाए, जिन प्रिंसिपल पे ये कंपनी शुरू होती है उन प्रिंसिपल्स को ये वायलेट ना करें, खुद से बनाए हुए प्रिंसिपल खुद ना जाएं। और देखो इस तरीके से एक पब्लिक डिबेट भी अब शुरू होगी इन गाइडलाइंस को लेकर के। तो हमेशा देखो जब पब्लिक डिबेट शुरू होती है ना तो कुछ अच्छा ही निकल के आता है, ठीक है। और सबसे बढ़िया चीज़ तो क्या है, हमारे यहाँ पर डेमोक्रेसी है। अगर आज रूल्स में कोई प्रॉब्लम होगी तो आने वाले टाइम पे डेफिनेटली इनको अमेंड करना पड़ेगा, नहीं तो वही चीज़ है, फिर आप भी पार्लियामेंट्री सिस्टम में काम करते हो, executives are responsible towards the legislature, और लेजिस्लेचर में आपके कौन है, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो कुछ ना कुछ तो टांग खिंचाई करेंगे कि नहीं। वहाँ पर बहुत सारे मोशंस हैं। अब आपको एक टास्क देता हूँ, लक्ष्मीकांत खोलना और देखना कि कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके बेसिस पे पार्लियामेंट जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करती है एग्जीक्यूटिव्स की, ठीक है, जिसमें आप देखोगे जीरो आवर आ गया, क्वेश्चन आवर आ गया, ठीक है, नो कॉन्फिडेंस मोशन आ गई, ये नाम देख लेना डिटेल, इन पे प्रीलिम्स में क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। खैर आते हैं फिर से आर्टिकल में। तो कोई भी अगर अनलॉफुल इंफॉर्मेशन क्रिएट करता है, अपनी बाउंड्रीज को, अपनी लाइबिलिटीज़ को ब्रीच करता है, तो देखो उनको तो फिर बाद में कोई ना कोई डेफिनेटली पनिशमेंट या फिर जो भी है उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी ज़रूरी है, और इसके लिए ट्रांसपेरेंट मैनर में काम करना ज़रूरी है इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कंपनीज़ का, तभी जाकर के हमारा जो डिजिटल इकोसिस्टम है वो सभी पार्टिसिपेंट्स के लिए एक प्रोटेक्शन का काम कर पाएगा। ई कोड ऑफ एथिक्स कहीं ना कहीं इसी चीज़ को एनविसाज कर रहा है। देखो कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमने एक्सपीरियंस किया, एक नया ही नॉर्मल बन के आ गया है कि एक तो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स बहुत ज़्यादा यूज़ होने लग गए हैं, और कितनी ज़्यादा हमने बातें की कि डिजिटल प्रिवेसी और डिजिटल इंटेग्रिटी को प्रमोट करो जिससे कि सिटीजन्स ज़्यादा परेशान ना हो। क्योंकि एक तो बात हमने भी देखी थी कि डेटा लोकलाइजेशन, कि डेटा हमारा इंडिया का है, स्टोर आप यूएसए में कर रहे हो, और फेसबुक ने तो यहाँ तक अभी जो व्हाट्सएप की लेटेस्ट गाइडलाइन आई उनमें क्या बोला था कि फेसबुक जो है वो यूजर्स का डेटा यूज़ करेगा अपनी मार्केटिंग पॉलिसीज़ को फॉर्मुलेट करने के लिए। वो तो बात ठीक है कि इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से प्रोटेस्ट रजिस्टर कराया, तो मई 2021 तक अभी उस उन गाइडलाइंस को इम्प्लीमेंट करने से रोके हुए हैं, बट वो चीज़ें कहीं ना कहीं एक Discussion का पॉइंट तो बन चुकी है ना। आज डिजिटल प्रिवेसी इंटीग्रिटी स्टेट से भी ज़रूरत है हमारी प्रिवेसी को प्रोटेक्ट करना। देखो स्टेट से भी ज़रूरत है कि हम प्रोटेक्टेड रहे, तो इन डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी तो रोकना ज़रूरी है ना, ये भी तो ब्रीच ना करें अपने लिमिट को, वो भी ज़रूरी है। Freedom of expression and speech and expression वो भी प्रोटेक्टेड रहे। डेटा लोकलाइजेशन की हमारा डेटा यहीं पर इंडिया में ही सर्वर स्टैब्लिश करो, यहीं पर स्टोर करो। सॉवरेनिटी को अपहेल्ड करना, रूल ऑफ लॉ को अपहेल्ड करना, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के अकॉर्डिंग काम करो। डिजिटल इकोनॉमी हमें ज़्यादा बनानी है तो इन नेसेसिटीज़ को हम अवॉइड नहीं कर सकते, हमें इन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। हाँ ये बात ठीक है, देखो पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हमें बनना है तो डिजिटल इनोवेशंस को हम अवॉइड नहीं कर सकते, बट इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि जो हमारी वल्नरेबिलिटी है उनको हम इग्नोर कर दें, उन पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ये जो अभी जो भी रूल्स आए हैं ये एक नई रेगुलेटरी आर्किटेक्चर को लेकर के आए हैं और होप है कि इंडियन सिटीजन्स जो हैं वो इसको welcome करेंगे और ये आत्मनिर्भर भारत के लिए कहीं ना कहीं फंडामेंटल पिलर का काम भी करेगा। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है that is friends and neighbours. Pakistan prime minister Imran Khan की जो श्रीलंका में अभी विजिट हुई है वो एक रीअफर्मेशन है, एक रिमाइंडर है कि किस तरीके से इन दोनों देशों के बीच में लंबी रिश्तेदारी, लंबी दोस्ती चल रही है। दो दे, दो दिन की विजिट थी जिसमें श्रीलंका के साथ में बातचीत हुई, और वो भी तब जब श्रीलंका के अगेंस्ट में जो रेजोल्यूशन था United Nation Human Rights Council, जिसमें एक क्लॉज है, ठीक है, थर्टी ऑब्लिक वन, कल हमने एक्सप्लेन पेज पर डिस्कस किया था ये, उसमें क्या था, जो प्रीवियस रिजीम था ना श्रीलंका का, उसने तो कह दिया था, बोला ठीक है हम ये जो United Nation Human Rights Council का क्लॉज थर्टी मतलब थर्टी ऑब्लिक वन जो क्लॉज है उसको हम अडॉप्ट करने के लिए रेडी हैं, जिसमें जिन लोगों ने भी, चाहे वो मिलिट्री ऑफिसर्स हो चाहे सिविलियंस हो, जिन्होंने भी जो वॉर के टाइम पे किलिंग की थी सिविलियंस को, जो तमिल माइनॉरिटी या लिट्टे ग्रुप के जो लोग थे उनकी जो असैसिनेशन किया था, उनको मारा था, उनकी ट्रायल की जाएगी, उनको पनिशमेंट दिया जाएगा। जबकि ये जैसे ही नई गवर्नमेंट आई है जिसमें प्रधानमंत्री तो राजपक्षे हैं और प्रेसिडेंट है गोटाबाया राजपक्षे, ठीक है, तो ये दोनों भाई मिलकर के, ये कज़न ब्रदर्स ही हैं, दोनों भाई मिलकर के इन्होंने इस करंट रेजीम ने क्या कर दिया, बोला कि हम इस थर्टी ऑब्लिक वन को नहीं एक्सेप्ट करेंगे। तो ऐसे करके अब फिर से resolution United Nation Human Rights Council की मीटिंग होने वाली है, उसमें इस रेजोल्यूशन पर फिर से बात की जाएगी कि श्रीलंकन गवर्नमेंट जो है वो वार क्राइम्स के जो, जो भी अक्यूज्ड हैं उनको अब ट्रायल में नहीं लाएगी। इस टाइम पर श्रीलंका के ऊपर भी सवाल हैं बहुत बड़े, और पाकिस्तान के ऊपर तो आपको पता ही है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने अभी तक भी ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है। तो वही बात होगी, चोर चोर मोसेरे भाई इस केस में, राइट। तो दोनों तरफ से आप देखोगे श्रीलंका भी इंटरनेशनली क्रिटिसिज्म का सामना कर रहा है तो पाकिस्तान भी। तो इस केस में थोड़ा सा अगर हम बैक जाएं, थोड़ा सा पीछे जाएं, तो जब लिट्टेज का इशू चल रहा था ना, जब तमिल माइनॉरिटी की तरफ से लिट्टे ग्रुप ने अपनी तरफ से डिमांड पुट की थी कि हमें ऑटोनॉमी दो, हमें फ्रीडम प्रोवाइड करो, उस टाइम पर श्रीलंकन गवर्नमेंट को पाकिस्तान की तरफ से बहुत ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड की गई थी, ठीक है, कि कैसे भी करके तमिल इस अपराइज को सप्रेस किया जा सके, ठीक है। तो ये जो मीटिंग है ना, ये जो विजिट है पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की, ये इस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि प्रीवियसली भी इनके बीच में रिलेशनशिप कंटिन्यू रही है। इसके अलावा आप देखोगे जब से श्रीलंका ने कोविड नाइन्टीन का जो ये आउटकम हुआ है या आउटब्रेक हुआ है, तो मुस्लिम्स को बरी करने की बजाय एक क्रिमेशन के लिए उनको फोर्स किया कि भाई आपको डेड बॉडीज़ को जलाना ही पड़ेगा। तो उसके बाद में जो मुस्लिम वर्ल्ड है उसमें कहीं ना कहीं नाराज़गी भी थी, ठीक है, तो उसके बाद में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की ये विजिट ये कहीं ना कहीं शो करती है कि थोड़ा सा चिलिंग इफेक्ट आ रहा है जो इस्लामिक वर्ल्ड है और श्रीलंका है, दोनों के बीच में एक जो खींचतान हो रही थी उसमें। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए कि वो अपनी ओल्ड फ्रेंड के साथ में जितने भी टाइज थे उनको रीअसर्ट करे और आगे से आगे काम किया जा सके इंडियन ओशियन में। देखो इंडियन ओशियन में चाइना और इंडिया दोनों कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं, कम्पीट कर रहे थे अभी कुछ दिनों पहले तक या अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं। तो उस इस पर्टिकुलर सिचुएशन में चाइना की जेब में देखो पाकिस्तान तो है। सीपीईसी के बारे में हमने कल परसों बात की थी कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर और Belt and Road Initiative of China, तो और ग्वादर पोर्ट का डेवलप करना, ये सारी चीज़ें। तो चाइना की तरफ से आप कहोगे कि पाकिस्तान पैरवी करने के लिए श्रीलंका पहुंचा, और इसी तरीके से ये तीनों के तीनों इस्लामाबाद, बीजिंग, कोलंबो, ये कहीं ना कहीं आगे काम भी कर सकते हैं। और आगे अगर काम करते हैं तो फिर श्रीलंका अगर इसमें पार्टिसिपेट करता है तो इंडिया के लिए थोड़ा सा कंसर्न है, ऐसी बात नहीं है, बट इंडिया ने फिर भी ऑब्जेक्ट नहीं किया है, क्योंकि इंडिया ने इस चीज़ पे ध्यान दिया है कि देखो नेबर्स है श्रीलंका और पाकिस्तान भी, अगर इनके बीच में भी अगर कोई टाइज बनती है तो उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और इंडिया ने अपनी तरफ से कुछ भी ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है, ना कोई थ्रेट फील किया है कि श्रीलंका पाकिस्तान के बीच में क्लोजनेस अगर बढ़ती है तो। देखो पाकिस्तान ने अभी जो श्रीलंका को defence credit line, credit of line दी है पचास मिलियन डॉलर की। अब देखो खुद मतलब हदें हो गई इनकी भी, खुद भीख मांगते फिर रहे हैं इधर उधर और इनको डिफेंस क्रेडिट लाइन दे रहे हैं श्रीलंका को। चलो कोई नहीं। और जो अभी फ़िलहाल जो विजिट रही है इसमें दिल्ली ने अपनी तरफ से कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं किया। चलो ठीक है, आपकी खुद की टाइज़ है। पॉइंट यहाँ पे आगे बताना चाह रहे हैं एडिटर कि पाकिस्तान ने देखो 1990 के टाइम पे भी बहुत सपोर्ट प्रोवाइड किया था श्रीलंका को, और उसी सपोर्ट को कहीं ना कहीं कंटिन्यू करना चाह रहे हैं। हमारे external affair minister S Jaishankar ji ने भी मौका नहीं चूका है और वो गए कोलंबो की विजिट पर भी, खान मतलब इमरान खान की जो विजिट हुई है अभी, इससे पहले वो कहाँ गए थे, श्रीलंका में भी गए और मालदीव में भी गए, और साथ में दोनों के साथ में मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट कदम उठाए हैं और एक एग्रीमेंट इवन साइन हुआ है मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर के तीनों कंट्रीज़ के साथ में, मतलब इंडिया ने श्रीलंका को भी, श्रीलंका के साथ भी और इंडिया ने मालदीव्स के साथ भी। इवन आप देखोगे एक coast guard harbour, that means एक कोस्ट गार्ड पोर्ट डेवलप करने की बात की है मालदीव्स में, उथुरु थिलु फलू, ठीक है, ये नाम आप याद रखना कि रिसेंटली उथुरु थिला फलू, ये जो आइलैंड है ये कहाँ पर है, ये मालदीव्स का है। और साथ में हमने मालदीव को 50 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट भी दी है।
जिससे कि इंडिया से वो डिफेंस परचेज अगर कुछ करना चाहते हैं तो करें। तो इंडिया ने इस चीज़ पर इस सेंसिटिविटी को समझ रखा है पहले से, और इसी के चलते बहुत जल्दी अपने कहते हैं ना प्रूडेंट कदम उठाया। और दिल्ली इस चीज़ को देखो कंसिडर करने से ना चूके कि जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, अभी तो कौन चल रहे हैं, महिंदा राजपक्षे, वहाँ पे रानिल विक्रमासिंघे, उन्होंने ये कहा था कि सेंट्रल एशिया को एक्सेसिबिलिटी श्रीलंका को अगर लेनी है तो इंडिया के थ्रू जा सकती है। तो यही चीज़ प्रपोज की है किसने, पाकिस्तान ने भी की है कि श्रीलंका को सेंट्रल एशिया से एक्सेसिबिलिटी हम प्रोवाइड कर देंगे, जबकि रानिल विक्रमासिंघे ने ये प्रपोजल इंडिया को पहले दिया है। तो इंडिया को अपने जो श्रीलंका के साथ में टाइज़ हैं इस पर अब इस मुद्दे पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है कि सेंट्रल एशिया की एक्सेसिबिलिटी इंडिया अपने थ्रू दे। और इसके लिए बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, चाबहार पोर्ट से ईरान के थ्रू। अब देखने वाली बात यह है कि आगे क्या होता है। फिलहाल इक्वेशन ऐसी है कि चाइना पाकिस्तान के थ्रू श्रीलंका में अपने सिक्के चला रहा है। और वैसे भी देखो चाइना के रिलेशन श्रीलंका के साथ में जब प्रीवियस रिजीम था ना इनका, जब महिंदा राजपक्षे प्रेसिडेंट हुआ करते थे उस टाइम पर भी अच्छे रिलेशन थे। और दूसरी तरफ इंडिया, ठीक है, इंडिया के रिलेशन श्रीलंका के साथ में अच्छे हुए जब महिंदा राजपक्षे की सरकार गिर गई थी और रानिल विक्रमासिंघे और सिरिसेना की गवर्नमेंट चल रही थी उस टाइम पे। और साथ में जब अभी जो करंट जो गवर्नमेंट चल रही है सोली की यहाँ पे मालदीव में, तो मालदीव के साथ में इंडिया के रिलेशन अच्छे हैं। तो फिलहाल तो देखो अपर हैंड है इंडिया के पास में, बट देखने वाली बात यह है कि टाइम क्या, ऊँट किस करवट बैठता है, टाइम बताएगा। बाकी चीज़ें आपको I hope समझ में आई होंगी। Discussion यहीं खत्म है। Thank you very much.